संस्था बनाई जाए जिसमें सारे लोगों को संकलित करके ब्रज छेत्र की समस्याओं से लड़ने के लिए यहां की मानमर्यादाओं के रच्छा करने के लिए वो संस्था कारे करे और इस वास्ते हमारा पूरी का संकराचारे मठ पूरी तरह से सहजोग के लिए तत पर होगा साथ खड़ा होगा साथ ही साथ ये सरस्था बद्ध होकर समस्त लोगों के द्वारा हम लोग भारज सरकार को ये सुझाव देने के पक्ष में हैं जो कि सिग्राति सिग्र दिया जाएगा ब्रज 84 कोश का ये परिछेत्र जिसमें लाखों की तादाद में हर साल पूरे विश्वभर से लोग आते हैं परिक्रमा करते हैं खेतों में प्रवास करते हैं ये छेत्र 84 कोश तीन राज्यों में आता है चुकि ये अलग-अलग राज्यों से जुड़ा हुआ मामला है इसलिए भारत सरकार की तरब से एक ब्रज विकास प्राधी करण गठन करने का प्रस्ताव हम भारत के प्रधार मंतरी और सम्मंदित संस्थाओं को केंदरी एजंसियों को देंगे जिससे तीनों राज्यों की व्यवस्थाएं संकलित हों और संपुर्ण ब्रच और आसी कोस अपने जो प्राचिंतन स्वरूप में आगे आने वाले हजारो हजारो सालों तक के लिए अपनी धरोवर को संवर्चित करते कृष्ण भक्तों को आनन्द परदान करता रहे